सब का स्वागत है इस खूप सुरद मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौजुद है दोनों टीम के कप्तान और मैच रेफरी कैप्टन ने यहाँ टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्ने ले लिया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों के खिलाड़ी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शांदार स्टेडियम में अमपारेज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैच्टन पिछ की और बढ़ते हुए तेज गेन बास को लाए गया है सब तैयार इनिंग्स की पहली गेन के लिए ये गेन फिर से डालनी पड़ेगी वाइड बाल कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है ओ बलेगा किनारा लगा स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनद उठा रहे है करारा शोर और पहुचा दिया है ग्राउंड के बाहर स्टेडियम यूस किया है ओ शॉट को मिस किया और गेन सीधा बल्लेबास की बॉड़ी पे लगी चौका बेतरी शॉट बल्लेबास द्वारा बल्लेबास अच्छे फॉर्म में दिख रहे है बढ़िया बॉलिंग बल्लेबास को परिशानी में डाल रहे हैं यहांपर बल्लेबास जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे यह गेन फिरसे डालनी पड़ेगी वाइबाल बढ़िया शॉट और गेन सी दी बांडरी लाइन की तरफ जाती हुई इसके साथ पावर प्लेस समाप्त हुआ जबरदस शॉट कोई नहीं रोख पाएगा इस गेन को बांडरी जाने से जब यह फुल फॉर्म में होते हैं गेन बाजों के छक्के छुड़ा देते हैं हवा में दे मारा है यह जब गया विकेड वह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफतार है इनके पास गेन बाजी काफी डिस्प्लिन रही है अब तक आसानी से खेलाए एक रन के लिए खेलाडी जल्दी से बैक अप करने के लिए आये थे हर रन की एहमियत समझते हैं बड़ा शौट बैतरीं टाइमिंग छे रन के लिए अंतिम ओवर्स के लिए विकेड को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा सुन्दर शौट गैप में सीधा चार रन के लिए ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने वाह क्लीन बैक स्वेंग छे रन इनिंग्स की समाक्ती सलामी बल्ले बाजों को जल्ड़ा पापिस क्रीज पर उतरना होगा फीलिंग तीम पूरी तरसे तयार लगरिये आपर तेज गेन बासको लाया गया है बल्ले बास तयार अपनी पहली गेन का सामना करने के लिए आसानी से खेला है एक रन के लिए बड़िया थ्रो स्टम्स के बेहत करीब धीमी गेंद इस पिच पेक अच्छा विकल्प होगा अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा गेन बास साइड चेंज करते हुए राउंद विकेट अप गेन बास ही करेंगे लंबा शॉर्ट खेलने का प्रयास और गेन सीधा फील्डर के हाथों में इस विकेट की तलाश थी इने कैप्टन काफी खुश गेन बास से काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोरा आए चतूर गेन बासी शायद पहली अनुमान लगाया था कि इस तरह का शॉट केलेंगे बल्ले बास नए बल्ले बास को स्ट्राइक पे रखने की बहुत कोशिश करेंगे यह कप्तान चौका बहतरी शॉट बल्ले बास दोरा बढ़िया फार्म में लग रहे है बल्ले बास सिंगल लेकर बल्ले बास अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं गेन बास साइड चेंज करते हुए राउंड विकेट अब गेन बास ही करेंगे आसानी से खेला है एक रन के लिए अडिया गेन बिलकुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बास गेन बास अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चली देखते हैं बाल बाल बचे बल्ले बास बहतरीन गेन बासी बल्ले बास पिछली गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे लाज अवार टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा बड़े बड़ाने के लिए थोड़े चांसे लेने होंगे अब बढ़िया शॉट और गेन सी दी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने चौका बैतरी शॉट बल्ले बाज द्वारा बैतरी इन फील्डिंग और बोलिंग का प्रदर्शन हमें देखने मिला यहाँ पर फील्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाद देनी पड़ेगी जिस तरह उन्होंने अपने बोलर्स को रोटेट किया यह जी तो इनी की थी